नीमच में चोरों के होसले बुलंद धारदार हत्यार लेकर गर में गुसे चोर परिवार के सदस्तों से की मार पीट ले उड़े हजारों की नगदी और जेवरात नीमच के इंठाना शेत्र अंतरगत आने वाले कनावटी में स्थीत कर्मचारी कोलोनी में बिती रातरी में चोरों ने धावा बोला है चोरों के होसले इतने बुलंद थे कि वह धारदार हत्यार लेकर गरों में गुसे और परिवार के सदस्तों के साथ मार पीट की है और हजारों रुपे की नगदी एवं जेवरात ले उड़े हैं पिरित परिवार ने बताया कि बिती रातरी में दो से तीन बजे के बीच चोरों ने यहां चोरी की वारदात को अंजाम दिया है और चार मकानों के ताले चटकाएं हैं करीब पांच बदमाशों ने चूरी की वारदातों को अंजाम दिया है। करमचारी कोलोनी में निवासरत सुरेश पिता प्रभुलाल जाटव के गर में चेनल गेट का ताला तोड़कर चोरों ने अंदर सोरे परिवार को उठाया और धारदार हतियार से लकडी का दरवाजा तोड़ दिया। पतिपतनी के साथ मारपीट कर सोने की अंगुटी एवं मंगल सुत्र साइथ 3,000 रुपे की नगदी लेवड़े हैं। इसी प्रकार रमेश पिता रगुदास बेरागी के गर में दरवाजे की कुंडी तोड़कर मारपीट करते वे मैला से मंगल सुत्र चा इवरात लेवड़े हैं। चोरी की गटना की सूचना मिलते ही केंड पुलिस भी मोके पर पहुंचिये और मोका मुआयना करने के बाद आसपास लगे सिसी टीवी फुटेज भी पुलिस ने खगाले हैं। फिलाल पुलिस चोरों की तलास में जूट गई है। करीब करीब रात की तीन से जो साड़े तीन के बीच गटना हुई है और दर्वाजा थोड़ दिया है कॉंचियों टुटी हुई है और इसका मंगल सुथ मेरी चान्दी की चेन और नगदी लेगा है। किते नगदी लेगा है। मारपिट करीण की साथ हुई है। किस तरीके चोरी घरी उन्हों ने चोरी और ताले वाले उन्हों के पास कुछ हत्या था केची विची टाइप्स ताले उससे काता है। कि यहां से कुंदी तोड़ दी है और वो ड्रम का ताला तोड़ दिया काड़ दिया उन्होंने। और उसके फेट में लाजमारी मिसेस के और लगदी थी साथ हजार हुए। मैं कंट्रेक्शन का काम करता हूं तो पेएमेंट नहीं है। आपका मोबाइल बगर है भी ले गए हुए। मोबाइल ले गए थे और वापिस दे गए हुए। कित्ते कित्ते लोग थे पांस थे। क्या आप उन्हें पेचान सकते हैं। हाँ हल्केल की एक सगल थोड़ी याद है मेरे को एक पेचान सकता हूं। अगर सामराएंगे तो आपका नाम। रमेश्वेलागी।